हेलो और नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका M2M classes पर। देखिए, अपनी SCIENCE की पिछली वीडियो में मैंने ग्लूकोज को जब तोड़ा था, तोड़ने का मतलब जब हमारा ग्लूकोज का पाचन हुआ था तो वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में मैंने करवाया था। होता भी है और नहीं भी होता दूसरे एनारोबिक रेस्पिरेशन में, लेकिन जब मेरा ऑक्सीजन बन गया तो वह हीमोग्लोबिन के द्वारा, मैंने बताया था आपको कि जब हमारी बॉडी में ऑक्सीजन बनता है और ऑक्सीजन का परिवहन होता है, वो अठानवे परसेंट हीमोग्लोबिन या ब्लड के द्वारा हो जाता है। अब ऑक्सीजन का परिवहन तो हो गया, लेकिन जब हमने कुछ ग्लूकोज पचा था तो कार्बन डाइऑक्साइड भी बनी थी, जिसे हम एक्सहेल करते हैं। तो जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड बनी थी वहां से फिर हमारी बॉडी पूरी कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे ट्रांसपोर्ट करेगी एक जगह से। जैसे मैं अब अपना हाथ चला रहा हूं यहाँ पर, है ना, मैं मेरा हाथ चल रहा है, लेकिन अब यहाँ हाथ चल रहा है तो यहाँ ब्लड है, ब्लड है तो ऑक्सीजन है, और ऑक्सीजन है तो वहाँ कोई ना कोई रेस्पिरेशन चल रहा है और इसका TRANSPORTATION चल रहा है। जब TRANSPORTATION चल रहा है तो मेरे यहाँ पर जैसे मैं लैक्टिक एसिड बना दूंगा तो कोई ना कोई कार्बन डाइऑक्साइड का कण बनेंगे। अब यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड कैसे लंग्स तक आएगी, इसी को TRANSPORTATION बोलते हैं। मानव शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन आज का हमारा टॉपिक है कि हमारे बॉडी में, चलो मैंने आपको बता दिया एक बात कि हमारी बॉडी से, हमारी बॉडी से ऑक्सीजन का परिवहन, O2 का परिवहन, O2 का परिवहन, O2 का परिवहन अट्ठानवे परसेंट, अट्ठानवे परसेंट हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है, हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है, हीमोग्लोबिन के द्वारा। अब ऑक्सीजन का तो मैंने बच्चों आपको बताया था, ऑक्सीजन का तो मैंने आपको बता दिया था। बात आती है ग्लूकोज को तोड़ने के बाद अब कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन, ठीक है। टॉपिक डाल लीजिए अच्छे से और ये समझिए क्लास को क्या, देखो बच्चे क्या करते हैं एग्जाम को पास करने के लिए या फिर किसी चीज़ को रटने के लिए वीडियो देखते हैं और रटने के लिए मन से पढ़ाई नहीं करते। लेकिन मैं कह रहा हूं कि अगर काबिल हो जाओगे, बोले तो आपको अगर नॉलेज अच्छी सी हो जाएगी। जब हमको पता है कि हमें मार्केट जाने का रास्ता हमें पता है, जब हमें पता है मार्केट ऐसे जाएंगे तो मार्केट के बीच में कोई कोई से जैसे कोई कंकड़ आ जाए, पत्थर आ जाए, कोई गड्ढा आ जाए, तो हमें उनकी पूर्णतः जानकारी होती है। तो हमें पता है एग्जाम में क्या क्या आएगा और हम काबिल हैं SCIENCE में। हमें पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड कैसे कैसे टूटेगी, what is aerobic respiration, what is anaerobic respiration, oxygen की प्रेजेंस में अगर तोड़ें तो क्या बनता है, एटीपी पे कैसे बनती हैं, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बोलते हैं उसको, एनर्जी में जो बदल जाती है। फिर लैक्टिक एसिड क्या होता है, या फिर हमें, मैं आपको बता रहा हूँ, या मिथाइल अल्कोहल, एल्कोहल क्या होता है जिसकी वजह से कच्ची दारू, कच्ची शराब बनती है महुआ के पेड़ के द्वारा ऑक्सीजन की एब्सेंस में। और व्हाट इज़ किण्वन क्या होता है? फर्मेंटेशन। ठीक है, आज का टॉपिक है अपना मानव शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन या फिर transportation of carbon dioxide in human body. ठीक है, देखो इसको पढ़ने से पहले सबसे पहले आपको एक दो बिंदु याद रखने पड़ेंगे। देखो मैं आपसे बताता हूं, मानव शरीर में, वन सेकेंड, मैं इसका साइज छोटा कर लेता हूं जरा। देखो मानव शरीर में, मानव शरीर में मानव शरीर में इन ह्यूमन बॉडी, मानव शरीर में CO2 का परिवहन, CO2 का परिवहन निम्न तीन प्रकार से होता है। निम्न तीन प्रकार से होता है। देखो पहले बिंदु मैं आपको बता रहा हूं, अगर मानव शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का TRANSPORTATION हो रहा है तो वो तीन पॉइंट के हिसाब से होगा। पहला पॉइंट, पहला वन सेकेंड, पहला होता है बाई कार्बोनेट के कण बनाकर, के कण बनाकर। जैसे देखो बाइकार्बोनेट के कण बनाकर कैसे, मैं इस बात को क्या कहना चाह रहा हूं, देखो मैं आपसे बोलूं बाइकार्बोनेट के कण बनाकर ऐसे कि ह्यूमन बॉडी में, in human body, in human body, मानव शरीर में 70% carbon dioxide, 70%, 70% carbon dioxide is in human body, 70% carbon dioxide is transported, is transported by bicarbonate, bicarbonate, bicarbonate. देखो जैसे कैसे, क्या कहना चाह रहा हूं मैं, मैं ये कहना चाह रहा हूं आपसे कि देखो मैंने आपको बताया था जब मैंने अपना ग्लूकोज तोड़ा था, क्या करा था, जब ग्लूकोज तोड़ा था किसकी प्रेजेंस में, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में मैंने जब ग्लूकोज तोड़ दिया था तो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड बना था और वाटर बना था और जो कुछ भी एटीपी बनी थी, एटीपी बोले तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो बना था, ये एनर्जी को तो एब्जॉर्ब कर लिया गया, लेकिन वाटर को भी एब्जॉर्ब कर लिया गया। अब मैं आपको TRANSPORTATION इसका बता रहा हूं, ऑक्सी कार्बन डाइऑक्साइड का, है ना। देखो, है ना, अब देखिए कार्बन डाइऑक्साइड का अगर TRANSPORTATION मैं आपसे बता रहा हूं तो मैंने बताया अगर कार्बन डाइऑक्साइड को तोड़ेंगे हम किसकी प्रेजेंस में, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, और ये ट्रांसपोर्ट इसका करवाएंगे तो ये potassium bicarbonate, potassium bicarbonate, potassium bicarbonate and potassium bicarbonate and calcium bicarbonate and calcium bicarbonate and calcium के साथ में and sodium bicarbonate, sodium bicarbonate. देखो मैंने इसमें कैल्शियम का नाम इसलिए लिया है, एक्चुअल में कार्बन डाइऑक्साइड का जो TRANSPORTATION होता है ना वो कैल्शियम में डायरेक्टली नहीं हो पाता। डायरेक्टली क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि कैल्शियम को हम जब मैं कैल्शियम बाइकार्बोनेट में बना देता हूं तो वाटर रिलीज होने लग जाता है कैल्शियम के साथ मिलके, लेकिन पोटेशियम और सोडियम बाइकार्बोनेट अगर मैं इसके साथ रिएक्शन करवाता हूं अपना O2 का, तो देखो क्या होता है, O2 का रिएक्शन जैसे ही इसके साथ होगा तो सोडियम बाइकार्बोनेट और पोटेशियम बाइकार्बोनेट को ये ब्लड हमारा क्या करेगा, इसको कण को ले जाकर ये लंग्स के पास रिलीज करेगा। कहां करेगा? लंग्स के पास। कितनी कार्बन डाइऑक्साइड को? 70% को, 70% कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स के पास सोडियम बाइकार्बोनेट और पोटेशियम बाइकार्बोनेट के फॉर्म में जमा कर देगा। लंग्स के पास जैसे ये कार्बोनेट के फॉर्म में आएगी, बाइकार्बोनेट के फॉर्म में आएगी, तो लंग्स उसे रिलीज कर देगा या एक्सहेल कर देगा। क्या कर देगा? एक्सहेल कर देगा। अब उसे लंग्स क्या करेगा? लंग्स उसे एक्सहेल कर देगा। एक्सहेल बोले तो, एक्सहेल बोले तो उसे सांस को बहिर्श्वसन कर देगा। क्या कर देगा? बहिर्श्वसन, सांस को निकाल देगा। अब हमारा इसका ट्रांसपोर्ट, अब मैं आपको बताया कि हमारी बॉडी से 70% कार्बन डाइऑक्साइड बाइकार्बोनेट के रूप में निकल जाती है। अब नेक्स्ट बिंदु क्या है, इसका नेक्स्ट पॉइंट क्या है, देखो ध्यान रखना, 70% तो निकल गई बाइकार्बोनेट से। अब नेक्स्ट पॉइंट है कि 23% कार्बन डाइऑक्साइड, 23% CO2 का परिवहन, परिवहन At the point, at the point of, at the point of burning place पे होता है, बर्निंग प्लेस पर होता है। मैं इस बिंदु से या फिर इस पॉइंट से क्या कहना चाह रहा हूं, देखो मैं आपसे इस बात को कहना चाह रहा हूं उसमें कि आपकी सपोज करो कार्बन डाइऑक्साइड में आपको बना, बताई थी, कार्बन डाइऑक्साइड जैसे बनी तो मेरा कार्बन डाइऑक्साइड को यहाँ से परिवहन करवा के, जब मैंने आपको बताया था एच बी सी ओ एट बनाया था मैंने, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाया था, जब मेरा हीमोग्लोबिन ऐसे बन के आया था तो मेरा ये हाथ है मान के चलो, है ना, ये ऐसे बन जाएगा, ऐसे कोई मानो ही सपोज करो मेरा हाथ है, है ना, तो मैं इस पे बार बार वर्क करवा रहा हूं तो ये सी ओ टू का परिवहन हो रहा है। तो देखो ये यहाँ पर जब सी ओ टू ग्लूकोज को तोड़ा जा रहा है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड में, तो जो यहाँ से ऑक्सीजन टूट गया वो तुरंत के तुरंत खून में मिलेगा और तुरंत के तुरंत रिलीज कर दिया जाएगा, ब्लड के साथ घोल दिया जाएगा, या फिर ग्लूकोज को तुरंत ऐसे घोला जाएगा कि कार्बन डाइऑक्साइड तुरंत के तुरंत लंग्स के पास ला दी जाएगी। बीस तेईस परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड को एट द पॉइंट से, बर्निंग पॉइंट से डायरेक्ट लंग्स में लाया जाता है, डायरेक्ट लंग्स में लाया जाता है, जो परिवहन करते वक्त, जो परिवहन करते वक्त, जो परिवहन करते वक्त, करते वक्त लंग्स उन्हें निष्क्रिय कर देते हैं। क्या कर देते हैं? निष्क्रिय कर देते हैं, निष्क्रिय कर देते हैं। ठीक है, बीस परसेंट ऐसे परिवहन हो गया, सत्तर परसेंट बाइकार्बोनेट से हो गया, तेईस परसेंट ऐसे हो गया, टोटल हो गया नाइन्टी थ्री परसेंट। अब देखिए बचा सात परसेंट, बचा कितना? सात percent. It is very least carbon dioxide. अब वो सात परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड होता है, बड़ा लीस्ट होता है, लीस्ट बोले तो बहुत कम रह गया। अब अब देखो क्या होता है, थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट ये है इसका कि जहां कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे मेरा हीमोग्लोबिन परिवहन करता था ना हमारा, जब हीमोग्लोबिन परिवहन कर रहा है ऑक्सीजन का तो वो पूरा अठानवे परसेंट ले जा रहा है, लेकिन हीमोग्लोबिन के द्वारा या फिर हीमोग्लोबिन के द्वारा, हीमोग्लोबिन के द्वारा, हीमोग्लोबिन के द्वारा डायरेक्ट, हीमोग्लोबिन के द्वारा डायरेक्ट, हीमोग्लोबिन बोले तो ब्लड, हीमोग्लोबिन बोले तो ब्लड, ब्लड के द्वारा डायरेक्ट परिवहन CO2 का कराया जाता है, CO2 का कराया जाता है।
ठीक है, देखो रिवाइज करो जरा, मैं क्या बोल रहा हूं, मैं ये बता रहा हूं आपको CO2 का परिवहन या TRANSPORTATION ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड करेंगे इन ह्यूमन बॉडी में, तो 70% कार्बन डाइऑक्साइड का TRANSPORTATION हमारा हो जाएगा बाइकार्बोनेट के हिसाब से, और 23% carbon 23% of carbon dioxide is release when the burning of CO2 और गैसेस और glucose is burning at the point of human body, then the TRANSPORTATION of CO2 is directly transported by the lungs. अगर जहां पर ग्लूकोज बन रहा है वहां से बाइकार्बोनेट को छोड़कर 23% कार्बन डाइऑक्साइड तुरंत रिलीज हो जाती है जहां से एक्शन हो रहा वहीं से। ठीक है, नेक्स्ट, जैसे खून के द्वारा या ब्लड के द्वारा या हीमोग्लोबिन के द्वारा CO2 या कार्बन उसका ऑक्सीजन का परिवहन हो रहा था अठारह पूरा सौ का सौ परसेंट, ऐसे ही सात परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड का भी परिवहन CO2 करता है। कितना? सात परसेंट, सात परसेंट CO2 का परिवहन, CO2 का परिवहन। अब, अब है कार्बन डाइऑक्साइड। अब मैं बता रहा हूं आपको वायु की सघनता, वायु की सघनता। नेक्स्ट टॉपिक डालिए कि वायु की सघनता क्या होती है। वायु की सघनता या फिर डेंसिटी ऑफ एयर, क्या डालेंगे इसमें? डेंसिटी ऑफ एयर और इनहेलेशन, इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन, एक्सहेलेशन मतलब अंतःश्वसन और बाहर श्वसन, अंतर्श्वसन और बहिर्श्वसन। देखिए वायु की सघनता में मैं आपके पास जैसे क्वेश्चन बता रहा हूं कि हम ऑक्सीजन, ऑक्सीजन वातावरण से ऑक्सीजन, ये वायु की सघनता चल रही है एट एटमॉस्फेयर, कहां चल रही है? एट एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर वातावरण में चल रही है। ठीक है, मैं ऑक्सीजन कितने ले रहा हूं? मैं ऑक्सीजन ले रहा हूं 21%, कहां से? वातावरण से, लेकिन छोड़ कितनी रहा हूं? 16 से 18%, 16 से 18%। समझ में आया? और मैं ले रहा हूं कार्बन डाइऑक्साइड CO2 वातावरण से ले रहा हूं 0.4%, लेकिन छोड़ कितनी रहा हूं? 4%। ऐसा कैसे पॉसिबल है? मैं कोई चीज पॉइंट में ले रहा हूं लेकिन छोड़ रहा हूं प्रतिशत में जाके। इट इज पॉसिबल। ग्लूकोज को जब तोड़ेंगे ना, ऑक्सीजन को जब, मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ग्लूकोज को तोड़ा जाएगा तो कोई ना कोई कार्बन बनेगा, जब कोई कार्बन बनेगा वही CO2 रिलीज करनी पड़ेगी। ली थी 0.4% लेकिन छोड़ेंगे ज़्यादा, इसलिए ग्लोबल वार्मिंग यही भी तो कारण होते हैं, एक्सहेलेशन के भी होते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड में जब हमारे जो मोटर व्हीकल्स होते हैं उनके भी बहुत धुएं होते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, मोनोऑक्साइड छोड़ते हैं, है ना। ठीक है, एक होता है नाइट्रोजन। क्या होता है? नाइट्रोजन। बड़ी प्यारी गैस है नाइट्रोजन, सबसे अच्छी गैस नाइट्रोजन। हम वातावरण से लेते हैं 78% और छोड़ते भी हैं 78%। अब देखिए आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर जब नाइट्रोजन हम अठहत्तर परसेंट लेते हैं और अठहत्तर परसेंट ही छोड़ते हैं तो इसका यूज क्या है? What is the use of nitrogen instead of not any use in our daily life? ऐसा आपको लगता है कि हमारी जिंदगी में या हमारी डेली लाइफ में नाइट्रोजन का कोई यूज नहीं है, लेकिन बिना नाइट्रोजन के नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता? नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। नाइट्रोजन फिक्सेशन वो होता है कि हम लोगों को कितनी पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन लेनी चाहिए, कितनी प्रेशर से ऑक्सीजन लेनी है, उसको फिक्स करना है, नाइट्रोजन फिक्सेशन कहलाता है। नाइट्रोजन गैस अगर न होती तो अनलिमिटेड मात्रा में हमारी ऑक्सीजन आती और हमारी नस पूरी फट जाती। ऐसा ही होता है जब गोताखोर होते हैं। नाइट्रोजन के साथ एक बड़ी प्रक्रिया है, बड़ी गंदी प्रक्रिया है कि नाइट्रोजन को अगर उच्च दाब पर रखा जाएगा तो वो ऑक्सीजन से रिएक्ट, रिएक्ट करने के बाद फट जाती है। जैसे पुराने जमाने में क्या होता था कि नाइट्रोजन गोताखोर होते थे, नाइट्रोजन गैस को भर लेके जाते थे ऑक्सीजन के साथ में, तो वो क्या करती थी, नीचे जाने पर उच्च दाब पड़ने पर नाइट्रोजन गैस आपस में फट जाती थी, नसें फाड़ देती थी, तो व्यक्ति की तुरंत मौत हो जाती थी। वैज्ञानिकों को समझ में नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है, लेकिन बाद में पता चला कि एट द हाईएस्ट या हाईएस्ट पॉइंट या deepest point the pressure of mass of water या pressure of water is heavier than the nitrogen is react with the oxygen and the vessels and all the arteries and veins are blast by the reaction of oxygen with the nitrogen. आप लोग समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूं? ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट होती है H two O. H two O ये क्या है? जलवाष्प, वाटर वेपर, जल वाष्प या फिर वाटर वेपर, वाटर वेपर। देखो ये हम लेते हैं संक्षिप्त अवस्था में, संक्षिप्त अवस्था, संक्षिप्त अवस्था में, और छोड़ते हैं संतृप्त अवस्था, संतृप्त अवस्था में। ये क्या होता है देखो मैं आपको बता रहा हूं। देखो वाटर वेपर अगर संक्षिप्त अवस्था में लेंगे, इसलिए हमें गर्मियों में अधिक प्यास लगती है और ठंड में कम प्यास लगती है।
गर्मियों में अधिक प्यास इसलिए लगती है क्योंकि वहाँ की जो नमी रहती है, हम सुबह अगर नमी लें या पूरे दिन में जो नमी लेते हैं, जलवाष्प लेते हैं, अगर हम 10 परसेंट नमी लें और उस दस परसेंट नमी लेंगे और छोड़नी हमें संतृप्त अवस्था में पड़ेगी, बाहर जितनी नमी चाहिए उतनी हमें छोड़नी पड़ेगी, तो पानी जितना पीएंगे उतना ही पसीने में और वॉशरूम में निकल जाएगा। तो हमें बार बार प्यास लगी, क्यों? क्योंकि बाहर की अवस्था संतृप्त है, बाहर सैचुरेटेड है एटमॉस्फेयर। कैसा एटमॉस्फेयर है? सैचुरेटेड। बाहर कैसा है? सैचुरेटेड एटमॉस्फेयर। इसलिए हमें बार बार प्यास लगती है कि बाहर की अवस्था बड़ी सैचुरेटेड चल रही है, इसलिए हमें बार बार प्यास लग रही है। लेकिन ठंडों में सैचुरेटेड अवस्था नहीं हो पाती, कम पानी की जरूरत होती है, कम सैचुरेटेड चाहिए और इसलिए ठंड में कम प्यास लगती है। आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ठीक है, देखिए दोस्तों, आज मैंने आपको पढ़ाया है इस छोटी सी वीडियो में कि कार्बन डाइऑक्साइड का कैसे परिवहन होता है, what is the reason and what is the process of transportation of carbon dioxide in human body. अब अगली वीडियो मिलते हैं आपको एक अच्छे कंटेंट के साथ। मे बी मैं आपको अगले कंटेंट में ब्लड पढ़ाऊंगा। क्या पढ़ाऊंगा? ब्लड। ब्लड क्या होता है, कितने प्रकार के ब्लड होते हैं, या रक्त समूह क्या होता है, रक्त दाब क्या होता है, ब्लड प्रेशर क्या होता है, और यदि माता का ब्लड ग्रुप ये है और पिता का ब्लड ग्रुप ये है तो आप क्या क्या हो सकता है। ठीक है, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। जब तक अपना स्वस्थ रहें, ख्याल रखें, मस्त रहें। Have a nice day. Thank you guys.